हेलो फ्रेंड्स, मेरे नई वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारे ऋषि मुनियों ने बहुत सारी जानकारी आयुर्वेद के बारे में दी, लेकिन उनमें से था एक nabhi me tel डालने का फायदा। जी हाँ दोस्तों, नाभि यानी बॉडी का एक ऐसा हिस्सा होता है जिससे हमारे शरीर के सभी अंग जुड़े हुए होते हैं। यानी हमारे पहले दादा दादी और नाना नानी भी इस पर बहुत ज्यादा जिक्र किया करते थे कि तेल लगा लो, टुंडी में तेल लगा लो, उससे फायदा होगा। इस पर तेल लगाने की बात कही बहुत दिनों से कही जाती रही है, क्योंकि ऐसा करने से शरीर के कई हिस्सों की हीलिंग में मदद मिलती है, बहुत ज्यादा फायदेमंद है। आप देखेंगे, मैं आपको बताने वाला हूं इसके फायदे के बारे में। जी हाँ दोस्तों, nabhi me saraso ka tel lagane से, ध्यान रखना, nabhi me saraso ka tel lagane से होठ नहीं फटते और ये हमेशा नर्म और गुलाबी रहते हैं। इसका दूसरा फायदा, nabhi me saraso ka tel lagane से आंखों की जलन, खुजली और सूखापन ठीक रहता है, आंखों की जो बीमारी होती है। तीसरा फायदा क्या रहता है दोस्तों, nabhi me saraso ka tel lagane से शरीर में सूजन नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों। चौथा फायदा क्या है दोस्तों, nabhi me saraso ka tel lagane से घुटनों का दर्द हमेशा ठीक रहता है। जी हाँ, घुटनों का दर्द फायदा मिलेगा आपको दोस्तों। पांचवा फायदा क्या है, nabhi me saraso ka tel lagane से चेहरे की रंगत बढ़ती है। यानी जो अगर शाम को आप सोते समय nabhi में आप तेल डालिए तो आप कुछ दिनों बाद देखोगे आपका चेहरे का ग्लो बढ़ने लगेगा। nabhi me saraso ka tel lagane से चेहरे में पिंपल्स और दाग धब्बे साफ रहते हैं, यानी वो कम होते हैं, या तो होते नहीं है या फिर होंगे तो थोड़ा बहुत होगा। सरसों का तेल लगाने से पाचन तंत्र बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। आप नाभि में सोते समय हल्का हल्का मालिश करके सरसों का तेल डालिए, फिर देखिए उसका फायदा, आपका पाचन तंत्र भी बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। नाभि में अगर आप बादाम का तेल डालते हैं दोस्तों, जी हाँ, मैं इस समय बादाम के तेल की बात कर रहा हूं, तो इससे आपकी त्वचा की रंगत साफ हो जाएगी। आपको लगता है आपका कलर डार्क सा लग रहा है, तो आप एक काम कीजिए, नाभि में बादाम का तेल लगाने का शुरुआत कर दीजिए। बादाम का तेल, इससे आपकी रंगत साफ होगी। नाभि में अगर आप सरसों का तेल लगाते हैं तो पेट के दर्द से बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। आपको लगता है कि पेट में दर्द होता है, मरोड़ सी मारती है, तो आप जो है सरसों का तेल लगाइए नाभि में। nabhi me saraso ka tel lagane से फूड पॉइजनिंग, यानी जो बाहर का खाना खाने से दस्त, मतली जैसी समस्याएं हो जाती है, उससे बहुत ज्यादा राहत मिलती है। जी हाँ दोस्तों, nabhi me tel lagane से मुहासों हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं, हमेशा हमेशा के लिए। ये, ये फायदा है दोस्तों। नाभि में अगर आप नीम का तेल लगाओगे, जी हाँ दोस्तों, नाभि में अगर आप नीम का तेल लगाते हो तो चेहरे के कील मुहासे दूर हो जाएंगे, क्योंकि सारा तंत्र जो है वो नाभि में जुड़ा हुआ है। नाभि हमारी प्रजनन तंत्र से जुड़ी हुई होती है। nabhi me tel lagane से प्रजनन क्षमता विकसित होती है। नाभि में अगर आप नारियल का तेल लगाते हैं या ऑलिव ऑयल लगाते हैं तो इससे महिलाओं में हार्मोन्स जो होते हैं वो संतुलित होते हैं और गर्भधारण की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, वैसे तो तेल लगाने के बहुत सारे अनगिनत फायदे हैं, अगर मैं और भी बताना चाहूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप अपने जीवन में शाम को सोते समय या दिन में आप नाभि में जरूर तेल डालने की आदत डालिए, फिर देखिए चमत्कार। दोस्तों, अभी तक जिस किसी ने मेरे चैनल।